Hello friends, welcome back to my channel Lata Ki library. आज मैं आपके साथ बहुत ही सुंदर, बहुत ही आसान पैटर्न शेयर करने जा रही हूँ। इस पैटर्न को आप gents half sweater, gents full sweater, jacket, cardigan, कोटी, बच्चों के ऑल प्रोजेक्ट, कैप आदि में अप्लाई कर सकते हैं। बनके बहुत ही सुंदर हमारा ये पैटर्न आ जाता है और फ्रंट साइड से हमारा ये पैटर्न बनना स्टार्ट होता है। दोस्तों, अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। न्यू वीडियोज़ की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन दबाना ना भूलें। video आपको कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताएं और video को लाइक करना न भूलें। अब देखिए फ्रंट साइड से पैटर्न की फर्स्ट रो, फर्स्ट रो में देखिए पहला फंदा उतार लेंगे, फिर धागा अपनी साइड करेंगे, तीन फंदे उल्टे बुनेंगे, एक, दो, तीन। ये तीन फंदे उल्टे बुने, धागा पीछे करेंगे, एक फंदा सीधा बुनेंगे, फिर धागा अपनी साइड करेंगे, दो फंदे उल्टे बुन लेंगे, फिर धागा पीछे करेंगे, एक फंदा सीधा बुनेंगे। ये देखिए, फिर धागा अपनी साइड करेंगे, तीन फंदे उल्टे बुनेंगे, एक, दो, तीन, फिर धागा पीछे, एक फंदा सीधा, धागा अपनी साइड, दो फंदे उल्टे बुनेंगे, धागा पीछे, एक फंदा सीधा। ये फिर धागा अपनी साइड करेंगे, तीन फंदे उल्टे बुनेंगे, धागा पीछे, लास्ट का फंदा सीधा। तो देखिए फ्रंट साइड से हमारी पैटर्न की फर्स्ट रो कंप्लीट हो गई। हमारे प्रोजेक्ट में जितने भी फंदे होंगे फर्स्ट रो में हमने यही प्रोसेस रिपीट करना है। अब देखिए बैक साइड से सेकंड रो। अब सेकंड रो में देखिए पहला फंदा उतारेंगे, धागा पीछे, और देखिए फ्रंट साइड की तरफ से देखिए जो तीन फंदे उल्टे आए हैं बैक साइड से सीधे आएंगे, एक, दो, तीन। ये तीन फंदे सीधे, धागा अपनी साइड। अब देखिए फ्रंट साइड की तरफ से देखिए जो फंदा सीधा है बैक साइड से उल्टा आ जाएगा, धागा पीछे। अब देखिए फ्रंट साइड की तरफ से देखिए दो फंदे उल्टे हैं, तो देखिए बैक साइड से दो फंदे सीधे, धागा अपनी साइड। अब देखिए फ्रंट साइड की तरफ से एक फंदा सीधा, बैक साइड से एक फंदा उल्टा। ये देखिए ये सात फंदों में हमारा पैटर्न आ गया। फिर धागा पीछे करेंगे और सेम प्रोसेस रिपीट करेंगे। तीन फंदे सीधे, धागा अपनी साइड, एक फंदा उल्टा, धागा पीछे, दो फंदे सीधे, धागा अपनी साइड, एक फंदा उल्टा, धागा पीछे, तीन फंदे सीधे बुन लेंगे, धागा अपनी साइड, लास्ट का फंदा उल्टा। तो देखिए बैक साइड से हमारी सेकंड रो कंप्लीट हो गई। अब देखिए फ्रंट साइड से थर्ड रो। अब थर्ड रो में देखिए पहला फंदा उतारेंगे, धागा अपनी साइड, तीन फंदे उल्टे, एक दो तीन, धागा अपनी ही साइड रहेगा। और देखिए जो ये सीधा फंदा है इसको हमने ऐसे सीधी साइड से ऐसे बिना बुने राइट नीडल में उतार लेना है। फिर देखिए जो नेक्स्ट उल्टा फंदा है इसको हम सीधा बुनेंगे। ये देखिए धागा अपनी साइड है और इस फंदे को सीधा बुनेंगे। ये देखिए अब देखिए जो फंदा हमने बिना बुने उतारा है इस फंदे को देखिए इस फंदे के ऊपर से उतार के स्लिप कर देंगे। तो देखिए जो फंदा यहाँ पे एक फंदा जो हमारा घटा है वो यहीं पे हमारा एक फंदा बढ़ गया। फिर देखिए नेक्स्ट ये दो फंदे एक साथ बुनेंगे, ऐसे सीधी साइड से सिलाई डालनी है और दो का एक कर लेना है। ये देखिए फिर देखिए यहाँ पे एक जाली डालेंगे, धागा अपनी साइड, फिर ऐसे पीछे ले जाएंगे और सिलाई पे लपेटते हुए धागे को आगे लाएंगे। तो देखिए जो फंदा हमारा यहाँ पे घटा वो यहीं पे जाली से बढ़ गया। फिर देखिए तीन फंदे उल्टे, धागा अपनी साइड, एक फंदा बिना बुने उतारेंगे, एक फंदा सीधा बुन के उतारेंगे। और देखिए जो फंदा हमने बिना बुने उतारा है वो इस फंदे के ऊपर से उतार के स्लिप कर देंगे। फिर देखिए नेक्स्ट हमने दो फंदे एक साथ बुनने हैं, ये दो का एक कर दिया। फिर एक जाली डालेंगे यहाँ पे और तीन फंदे उल्टे। यही प्रोसेस रिपीट करते जाएंगे और फ्रंट साइड से अपनी थर्ड रो कंप्लीट करेंगे। ये देखिए अब देखिए बैक साइड से फोर्थ रो। अब फोर्थ रो में देखिए पहला फंदा उतार लेंगे, ये पहला फंदा उतारा और बैक साइड से हमने फोर्थ रो को उल्टा बुनते हुए कंप्लीट करना है। ये देखिए जो जाली से बने फंदे हैं इनको भी हम उल्टा बुनेंगे। यही प्रोसेस रिपीट करते जाएंगे और बैक साइड से अपनी फोर्थ रो कंप्लीट करेंगे।
ये देखिए बैक साइड से हमारी फोर्थ रो कंप्लीट हो गई। अब देखिए फ्रंट साइड से फिफ्थ रो। अब फिफ्थ रो में देखिए पहला फंदा उतारेंगे और फ्रंट साइड से फिफ्थ रो को सीधा बुनते हुए कंप्लीट करेंगे। यही प्रोसेस रिपीट करते जाएँगे और फ्रंट साइड से अपनी फिफ्थ रो कंप्लीट करेंगे। ये देखिए, अब देखिए बैक साइड से सिक्स रो। अब सिक्स रो में देखिए पहला फंदा उतारेंगे और बैक साइड से सिक्स रो को उल्टा बुनते हुए कंप्लीट करेंगे। सेम प्रोसेस रिपीट करते जाएँगे और बैक साइड से अपनी सिक्स रो कंप्लीट कर लेंगे। अब देखिए फ्रंट साइड से सेवन्थ रो। अब सेवन्थ रो में हमारा पैटर्न रिपीट होगा तो देखिए यहाँ पे रिपीट की एक रो, ये पहला फंदा उतार लेंगे, धागा अपनी साइड, तीन फंदे उल्टे बुनेंगे। ये फ्रंट साइड से सेवन्थ रो है और सेवन्थ रो में हमारा पैटर्न रिपीट हो रहा है। धागा पीछे करेंगे, एक फंदा सीधा, धागा अपनी साइड करेंगे, दो फंदे उल्टे, धागा पीछे, एक फंदा सीधा, धागा अपनी साइड, तीन फंदे उल्टे, धागा पीछे, एक फंदा सीधा, धागा अपनी साइड, दो फंदे उल्टे, धागा पीछे, एक फंदा सीधा, धागा अपनी साइड, तीन फंदे उल्टे बुन लेंगे।
धागा पीछे, लास्ट का फंदा सीधा। तो देखिए ये फ्रंट साइड से हमारी सेवन्थ रो कंप्लीट हो गई। सेवन्थ रो को हमने फ़र्स्ट रो की तरह बुनते हुए कंप्लीट किया। अब बैक साइड से देखिए जो एट्थ रो आएगी उसको हम सेकंड रो की तरह बुनते हुए कंप्लीट करेंगे। इस तरह हम अपने पैटर्न को रिपीट करते जाएँगे और बन के देखिए हमारा पैटर्न कुछ इस तरह से आ जाएगा। ये देखिए बहुत ही सुंदर, बहुत ही आसान पैटर्न है। आप इसे ऑल प्रोजेक्ट में अप्लाई कर सकते हैं। दोस्तों, अगर आपको हमारा video पसंद आया हो तो कृपया लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और आप हमारे चैनल में नए हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.